Hello friends, मैं हूं अन्नपूर्णा और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं बनाने वाली हूँ mango kulfi एक स्पेशल चीज़ के साथ, वो है खजूर। खजूर के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि ये antioxidants का बहुत अच्छा सोर्स है, ब्लड शुगर को बनाए रखने में मदद करता है, ब्रेन को तुरंत बूस्ट करता है, bone mass को बनाए रखने में मदद करता है। ये बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी है। तो आइए ऐसे हेल्दी चीज़ के साथ हम बनाते हैं kulfi. इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया एक लीटर दूध, ये गाय का दूध है। उसके बाद एक मीडियम साइज़ का आम है, दस बारह खजूर है, तीन स्पून शुगर है और ये फ्रेश क्रीम है, घर का है, और कुछ मिक्स ड्राई फ्रूट्स है और चार पाँच इलायची है। सबसे पहले मैं गैस के ऊपर बर्तन रख के दूध पकने रख दूंगी। जब तक कि मेरा दूध पकता है तब तक कि मैं बाकी चीज़ों की तैयारी कर लेती हूँ। सबसे पहले मैंने खजूर के छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं, काजू के भी टुकड़े कर लिए हैं। खजूर कंपलसरी है और काजू ऑप्शनल है। अब मैंने आम का छिलका उतारा है। आम का छिलका उतार के इसके छोटे-छोटे क्यूब कर लूँगी। छोटे-छोटे क्यूब करने से ग्राइंड करने में आसानी होगी। हमें आम ग्राइंड करते समय पानी नहीं यूज़ करना है और आम ज़्यादा पका हुआ भी नहीं होना चाहिए, कच्चा भी नहीं होना चाहिए। अब मैंने आम के छोटे-छोटे क्यूब कर लिए। अब मैं इसको ग्राइंड करके साइड में रख दूँगी। अब आप देख सकते हो मेरा दूध काफ़ी पक चुका है, ऑलमोस्ट ये आधा हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक स्पून शुगर। उसके बाद मैं क्रीम डाल रही हूँ, ये घर का मलाई है, आप चाहो तो इसको स्किप भी कर सकते हो। अब मैंने मलाई डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके मैं इसे और दस मिनट तक धीमी आंच पर पकने दूँगी। दस मिनट बाद आप देख सकते हैं मेरा दूध काफ़ी रिड्यूस हो गया है। अब हमें दूध को इससे ज़्यादा नहीं पकाना है, क्योंकि इसमें अब हम डालेंगे आम का पल्प तो ये ऑटोमेटिकली गाढ़ा हो जाएगा। अब मैं, मेरा दूध पक गया है, मैं गैस का फ्लेम ऑफ करके मैं इसको साइड में रख दे रही हूँ। अब मैंने गैस के ऊपर एक और बर्तन रखा है, एक और बर्तन रख के इसमें मैं दो स्पून शुगर ऐड कर रही हूँ। पहले मैंने एक स्पून डाला था, अब मैं दो स्पून शुगर डाल रही हूँ। अब मैं एक थाली ली हूँ, इसमें थोड़ा सा घी लगा के इसको मैं ग्रीस कर रही हूँ, क्योंकि मैं खजूर का जो कैरमल बनाऊँगी उसको मैं इसके ऊपर डालूँगी। खजूर का जो मैं कैरमल बना रही हूँ ये ऑप्शनल है, ऐसे बनाने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैं ऐसे कर रही हूँ। आप चाहो तो खजूर डायरेक्ट भी डाल सकते हो, काट के भी डाल सकते हो, ग्राइंड करके। अब मैंने खजूर डाला है और काजू डाला है। काजू मैंने थोड़ा सा ही डाला है, खजूर मैंने ज़्यादा डाला है। अब मैं इसको अच्छे से पका रही हूँ। पका के मैं इसको थाली में निकाल लूँगी। अब मैंने घी लगाया है इसलिए ये थाली में चिपकेगा नहीं। अगर मैं घी नहीं लगाऊंगी तो ये थाली में चिपक जाएगा और निकलेगा नहीं। अब मैं इसे इसको स्पून से प्रेस करके इसे मैं ठंडा होने रख दूंगी। जैसे ये ठंडा हो जाता है उसके बाद मैं आगे का प्रोसीजर करूंगी। अब मेरा खजूर ठंडा हो गया है, मेरा दूध भी ठंडा हो गया है। अब मैं खजूर को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट के इसको मैं थोड़ा सा कूट लूँगी। इसको मुझे फाइन पाउडर नहीं बनाना है, जस्ट दरदरा करना है। ऐसा करने से, अ, जो kulfi है खाते समय ये मुंह में लगता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छे से आता है। अब मैं, मेरे दूध ठंडे हो गए हैं, इसमें मैं mango का पल्प डाल के मिक्स कर रही हूँ। mango का पल्प डाल के हमको अच्छे से मिक्स करना है।
यहाँ पे मैंने सिर्फ तीन स्पून शुगर यूज़ किया, क्योंकि mango भी अपने आप में बहुत मीठा होता है और खजूर भी मीठा होता है। अगर मैं ज़्यादा शुगर डालूंगी तो ये बहुत मीठा हो जाएगा। जार में थोड़ा सा आम का पल्प लगा है, मैं उसको भी निकाल के इसको मिक्स कर रही हूँ।
इसको मैं कंटिन्यूसली टेन मिनट तक इसको मैं मिक्स करते रहूँगी ताकि मिल्क और मैंगो पल्प आपस में अच्छे से मिक्स हो जाए। टेन मिनट बाद आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत अच्छे से आया है। अब मैं इसमें मिक्स करूँगी Dates खजूर का जो मैंने कैरमल बना के रखा था वो, और उसके बाद हरी इलायची जो मैंने कूट के रखा था। इन चीज़ों को डाल के मैं आपस में अच्छे से मिक्स करूँगी। मिक्स करके अब मैं इसको डालूँगी kulfi के मोल्ड में। kulfi के मोल्ड में डालने से पहले मैंने नीचे थोड़े से ड्राई फ्रूट डाले हैं। kulfi में खजूर मेन चीज़ है, बाकी काजू किशमिश ये सारी ऑप्शनल है, आप चाहो तो स्किप भी कर सकते हो या अपनी चॉइस से कोई और भी यूज़ कर सकते हो। अब मैं डाल रही हूँ इस बैटर को kulfi के मोल्ड में, कुछ को डालूंगी ग्लास में और कुछ को डालूंगी आइस क्यूब के ट्रे में। उसके बाद मैं इसको जमने के लिए रात भर के लिए फ्रीज़र में रख दूँगी। ये नेक्स्ट डे है, आप देख सकते हैं मेरी kulfi बनके रेडी है। ये छोटी साइज़ वाली जो है ये आइस क्यूब के ट्रे में डाली हुई है, दिखने में काफ़ी प्यारी है, बहुत टेस्टी है। आप भी इस kulfi को बनाइए और कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये kulfi कैसे लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ में बेल आइकन क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.